नमस्कार आदाब सच्री अकाल जैभीम जुहार मेरा नाम है नवीन कुमार क्या धर्म जिन्दगी से बड़ी चीज है और पुण्या या सबाब भी तो तभी मिलेगा ना जब आप जीवित रहेंगे देखिए कि सौधी अरब के मक्का में गर्मी के कारण 12 जून से 19 जून के बीच यानि केवल एक हफ़ते में 577 हज यात्रियों की मौत हो गई पिछले साली ये आकड़ा 240 था 17 जून को मक्का की ग्रैंड मस्चिद में तापमान 51.8 डिगरी सेल्सियस यानि लगभग 52 डिगरी रिकॉर्ड किया गया था बिटिश अकबाद दगाडियन की रिपोर्ट के मताबिक मरने वालों में 323 नागरिक मिस्र के हैं और 60 जूर्डन के इसके अलावा इरान इंडोनेशिया और सेनेगल के हज यात्रियों की भी मौत हुई है अभी तक ये नहीं पता कि इन में भारती हैं कितने और हैं भी या नहीं सौधी सरकार ने कहा है कि ज्यादतर मौते हीट स्टोक या गर्मी की वज़ज़ से बीमार पढ़ने के चलते हुई है इसके अलावा बहुत सारे हज यात्रियों का कुछ पता नहीं चल पा रहा है मिसर के विदेश मंत्री ने कहा कि वो सौधी अधिकारियों के साथ मिलकर लापता लोगों को खुजने के लिए ऑपरेशन चला रहे हैं इतना ही नहीं सौधी अरब सरकार के मताबिक गर्मी की वज़ज़ से बीमार हुए करीब दो हजार हज यात्रियों का इलाज किया जा रहा है सौधी ने सभी यात्रियों को च्छाते का इस्तिमाल करने के सलादी थी इसके अलबा उन्हें लगातार पानी पीने और धूप से बचने के लिए भी कहा था लेकिन ज्यादतर हाजी मानते हैं कि मुश्किलों में किये गए हज का पुन्य ज्यादा मिलता है इसलिए वो आराम पहुचाने वाली चीजों से परहेज करते हैं लेकिन अब ये जंदगी के लिए ही महंगा साबित हो रहा है देखे कि माउंट और आफात की इबादत के साथ हज यात्रा की ज्यादतर रस्में दिन में ही की जाती है और इसके लिए हज यात्रियों को लंबे समय तक बाहर धूप में रहना पड़ता है वहां से लोटने वाले बताते हैं कि मक्का में सुबह आठ बजे से ही भारी गर्मी पढ़ने लगती है और बारा बचते बचते ता पान पचास टिकरी के आस पास पहुँच जाता है बहुत बड़ी संख्या में हज पर गए लोगों को बीमारी के हालत में सड़क के किनारे बैठे देखा जा सकता था हज के रास्तों पर लगातार इंबुलेंस तॉल रहे थे सुदी सरकार ने शांदार इंतजाम किये हज को अच्छे तरीखे से संपन्न कराना और हाजियों को हर मुम्किन सुविधा पहुचाना सुदी अरब के शाही परिवार के लिए सम्मान की बात मानी जाती है सुदी बादशा को दो पवित्र मस्चिदों का संरक्षक भी कहा जाता है लेकिन जितनी गर्मी पढ़ रही है और जिस तादाद में लोग हज के लिए पहुच गए उसे देखते हैं वे इंतजाम कम पढ़ गए अकसर तापमान 51 डिगरी सेल्सियस के पार चला जाता है सौदी अरब के अधिकारियों के मताबिक मक्का में जलवायू परिवर्तन का गहरा असर हो रहा है यहां हर 10 साल में औसत तापमान 0.4 डिगरी सेल्सियस पढ़ रहा है मतलब 20 साल में औसत तापमान 1 डिगरी बढ़ जाता है इसे ऐसे समझे है कि किवल 20 साल पहले मक्का का औसत तापमान 45 डिगरी हुआ करता था आज यह 50 डिगरी है इस साल करीब 18 लाख हज यातरी हज के लिए पहुँचे थे इन में से 16 लाख लोग दूसरे देशों के हैं मुश्किल इसलिए भी जादा है कि बहुत बड़ी संख्या में लोग बिना वीजा के भी हज के लिए पहुँच जाते हैं पैसों की कमी की वज़े से इस तरह के यातरी गेर कानूनी रास्तों के जरिये मक्का पहुँच जाते हैं नियूज एजनसी एफपी ने सौदी अधिकारियों के हवाले से लिखा है कि मरने वालों में मिस्र के यातरीयों की तादाद इसलिए जादा है क्योंकि इन में से बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने हज के लिए रजिस्टरी नहीं किराया था उनके लिए बंदोबस्ती नहीं किये गए थे हज यात्रा की शुरुवात में सौधी ने बिना रजिस्टेशन वाले हजारों यात्रियों को मक्का से लोटा दिया था अब आईए जरा समझते हैं कि हज होता क्या है और ये मुसल्मानों के लिए इतना एहम क्यों माना जाता है तो इसलाम में पांच फर्ज में से एक फर्ज हज है कहते हैं हर मुसल्मान को जंदगी में कम से कम एक बार इस फर्ज को निभाना होता है धार्मिक माननेताओं के साल 628 में पैगंबर मुहम्मद ने अपने 1400 सिश्यों के साथ एक यात्रा शुरू की थी यह इसलाम की पहली तीर यात्रा बनी और इसी यात्रा में पैगंबर इबराहीम की धार्मिक परंपरा को फिर से स्थापित किया गया इसी को हज का जाता है हर साल दुनिया की अलग-अल कोटा तयार करता है उसी के हिसाब से तयारी की जाती है इनमें इंडोनेशिया का कोटा सबसे ज़्यादा है इसके बाद पाकिस्तान, भारत, बंगलादेश, नाइजीरिया का नंबर आता है इसके अलावा इरान, तुर्किय, मिसर, इथोपिया समेट कई देशों से हज यात ये पहनावे और उसके शुदता से जमबंदित है, हज पर जाने वाले सभी यात्री, यात्रा के पहले दिन से ये खास तरह का कपड़ा पहनते हैं, जिसे एहराम कहा जाता है, इसे सिला नहीं जाता है, ये सफेद रंग का एक कपड़ा होता है, लेकिन हज पर जाने वाली म से करना जरूरी नहीं है, लेकिन ज्यादतर यात्री हज के दौरान ही उम्रा करते हैं, पैसे बचते हैं, लेकिन हज कभी भी नहीं किया जा सकता, इसका समय तय है, हज का तीसरा चरण है मीना और अराफात का मैदान, देखिए हज की शुरुआत इसलामिक महीने जिलहिजर क आठवी तारीख से होती है, इसी दिन हाजी मक्का से बारा किलो मिटर दूर मीना शहर जाते हैं, इसके अगले दिन वो अराफात के मैदान पहुँचते हैं, या खड़े होकर हाजी अल्ला को याद करते हैं, शाम को वो मुजदल्फा शहर जाते हैं, और दस तारीख की जायरीन वापस मीना शहर लोट जाते हैं, चौथा चरण है जमाराथ, अपने खूब सुनाओगा इसके बारे में, मीना लोटने के बाद सभी हज यात्री एक खास जगह पर जाकर शैतान को पत्थर मालते हैं, यह हज यात्रा का एक संकेतिक हिस्सा है, इसे जमाराथ कहा ज जाती है, इसके बाद आता है इदुल अजहा जिसे भारत में बकरीद भी कहते हैं, हज यात्रा के अंत में यात्री मीना से मक्का वापस लोटते हैं, और काबा के साथ चक्कर लगाते हैं, इसे तवाफ कहा जाता है, इसी दिन पूरी दुनिया में बकरीद मनाई जाती है, आखरी बार तवाफ और दुआ करने के बाद हज की यात्रा पूरी हो जाती ये है हज की पूरी प्रक्रिया और इसी प्रक्रिया को पूरा करने चले 577 हज यात्रियों की जान चली गई हम इसकी वजहों में नहीं जाते लेकिन इस पर तो बात होनी चाहिए कि इतनी भारी गर् सिस्ट आपमान में हज का पंड कमाने गए लोगों की मौतें क्या टाली नहीं जा सकती थी और अगर टाली जा सकती थी तो कैसे इस वीडियो में इतना ही लेकर अगर आपने आर्टिकल 19 इंडिया को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फॉरण कीजिए बेल आइकॉन दब पता ही हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमारा ट्विटर है अर्टिकल 19 अंडरस्कोर इंडिया और मेरा ट्विटर हैंडल नवीम जेनरलिस्ट नमस्कार